दोस्तों फाइनली लंबे समय के इंतज़ार के बाद आज हमारी नौसेना की तरफ़ से वो फैसला ले लिया गया है जो चाइना और पाकिस्तान को तो भारी पड़ने ही वाला है, लेकिन भारत के इस कदम की वजह से हूती विद्रोहियों की भी अकल ठीक होने वाली है। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि पिछले कुछ महीनों से गल्फ ऑफ़ एडन में हूती विद्रोही एक के बाद एक कार्गो शिप को टारगेट कर रहे हैं। इवन हूती विद्रोहियों की तरफ़ से तो भारत के भी दो कार्गो शिप को टारगेट किया गया था और हूती विद्रोहियों की तरफ़ से हमारे दो कार्गो शिप के ऊपर ड्रोन से हमला किया गया था। लेकिन हमको हूती विद्रोहियों के उन हमलों की वजह से कोई बड़ा नुकसान तो नहीं हुआ था। लेकिन उस समय भारतीय नौसेना ने यह बात ठान ली थी कि जैसे हूती विद्रोहियों की तरफ़ से हमारे जहाज़ के ऊपर ड्रोनों से हमला किया गया है, सेम इसी तरीके से युद्ध की परिस्थिति में दुश्मन देशों की तरफ़ से भी हमारे जंगी जहाजों के ऊपर ड्रोनों से हमला किया जा सकता है, क्योंकि इस समय हमारे पास जो ज़्यादातर जहाज़ मौजूद हैं, उनमें कोई भी डिफेंस सिस्टम नहीं लगा हुआ है। इसी बात को देखते हुए अब हमारी नौसेना की तरफ़ से यह फैसला लिया गया है कि अब हम अपने सभी जहाजों के ऊपर D four anti drone system को लगाने वाले हैं। अब जो हमारे जहाजों के ऊपर ये डी फोर नाम का डिफेंस सिस्टम लगाया जाएगा, इसको डीआरडीओ की तरफ़ से बनाकर तैयार भी कर लिया गया है, जिसका इस्तेमाल हम इस समय कर भी रहे हैं। लेकिन अब इस डिफेंस सिस्टम के एक नेवल वर्जन को बनाया जाएगा, जिसको हम अपने जहाजों के ऊपर लगाने वाले हैं। डी फोर डिफेंस सिस्टम की यदि बात की जाए तो इस डिफेंस सिस्टम की इस समय रेंज को पाँच किलोमीटर रखा गया है, लेकिन इस डिफेंस सिस्टम की सबसे खास बात तो यह है कि इस डिफेंस सिस्टम की मदद से हम दुश्मन देशों के ड्रोन को सॉफ्ट किल भी कर सकते हैं और हार्ड किल भी कर सकते हैं। सॉफ्ट किल के अंदर यदि दुश्मन देशों की तरफ़ से हमारे ऊपर कोई ड्रोन छोड़ा जाता है तो उस कंडीशन में हमारा ये डिफेंस सिस्टम दुश्मन देशों के ड्रोनों की फ्रीक्वेंसी को जैम कर देगा, जिस कारण दुश्मन देश का ड्रोन खुद ही ज़मीन पर आकर गिर जाएगा और इसी को हम सॉफ्ट किल बोलते हैं। और इस डिफेंस सिस्टम के अंदर जो हार्ड किल कैपेबिलिटी होने वाली है, उसकी मदद से हम दुश्मन देशों के ड्रोनों को लेजर की मदद से काफ़ी आसानी से मारकर गिरा सकते हैं। भारत के इस डिफेंस सिस्टम को आप आयरन बीम समझ सकते हैं या फिर आप इस डिफेंस सिस्टम को मिनी काली सिस्टम समझ सकते हैं। लेजर हार्ड किल होने का हमको एक फ़ायदा यह भी होगा कि हमको दुश्मन देशों के सस्ते ड्रोनों को मारने के लिए जहाँ पर 8 से 10 करोड़ की इंटरसेप्टर मिसाइल को लॉन्च करने की ज़रूरत पड़ती है, वहीं पर इस डिफेंस सिस्टम में हम कुछ हज़ार रुपये में ही दुश्मन देशों के ड्रोन को लेजर बीम की मदद से मारकर गिरा सकते हैं। और अब इसी डी फोर डिफेंस सिस्टम के नेवल वर्जन को हम अपने सभी जहाजों के ऊपर लगाने वाले हैं।
लेकिन एकदम से हम अपने डी फोर डिफेंस सिस्टम को अपने सभी जहाजों पर नहीं लगाने वाले हैं, बल्कि इस प्रोग्राम को हम अलग-अलग फेज में शुरू करेंगे, जिसके तहत हमारे जहाजों के ऊपर डी फोर डिफेंस सिस्टम को लगाया जाएगा। और इन डिफेंस सिस्टम का मास लेवल पर प्रोडक्शन भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड करने वाली है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमारी नौसेना ने सभी जहाजों के ऊपर डिफेंस सिस्टम को लगाने का फैसला सही लिया, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.